अस्सलाम वालेकुम आज हम बनाएँगे एकदम restaurant style matar paneer. In fact ये जो रेस्टोरेंट्स में मटर पनीर होते हैं ना, उससे भी कहीं ज़्यादा टेस्टी बनने वाला है। अगर आपको शौक़ है रेस्टोरेंट जैसी डिशेस घर पर ट्राई करने का तो फिर मटर पनीर की ये डिश आपके लिए है। ज़रूर बनाएगा, बहुत अच्छी बनती है। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें ले लेना है पनीर। यहाँ पर मैंने तकरीबन ढाई सौ ग्राम के करीब पनीर लिया हुआ है और इसको हम इस तरह से क्यूब्स में काट लेंगे। आप जिस शेप में चाहें इनको काट सकते हैं। और इधर हमें एक पानी तैयार कर लेना है। फ्राई करने के बाद इस पानी में हम पनीर को डालेंगे जिससे कि पनीर सॉफ्ट रहेगा। तो एक से डेढ़ कप गर्म पानी ले लेंगे और इसमें एक चौथाई चम्मच हल्दी और एक चौथाई चम्मच नमक डालकर मिक्स करके अभी रख देते हैं। एकदम बॉइलिंग हॉट पानी है ये। अब इधर ले लेंगे एक पैन, इसमें एक चम्मच तेल गरम कर लेंगे और ये जो हमने पनीर के क्यूब्स काटे हैं, ये हमें इसमें डाल देना है। और पनीर को हमें मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर लेना है। तब तक फ्राई कर लेंगे जब तक पनीर इस तरह से गोल्डन नहीं हो जाता है। और जब इस तरह से पनीर गोल्डन हो जाएगा, हमें पनीर को यहाँ से निकाल लेना है और जो पानी हमने तैयार किया है, उस पानी में हमें इस पनीर को डाल देना है। तो डायरेक्ट निकाल के उस पानी के अंदर इसको डाल देंगे, जिससे क्या होता है, पनीर जो है वो सॉफ्ट बना रहता है, वरना अक्सर जो पनीर होता है ना, वो सख्त हो जाता है फ्राई करने के बाद। तो अभी इसको रख देते हैं साइड में। इधर इसी पैन के अंदर एक मीडियम साइज़ की शिमला मिर्च को क्यूब्स में काट कर फ्राई कर लेंगे। तो बस दो से तीन मिनट के लिए इसको हाई फ्लेम पर फ्राई करेंगे और इसको भी हम बाहर निकालेंगे। इसको साइड में रख देते हैं। अब एक पैन ले लेंगे जिसके अंदर हमें ग्रेवी तैयार करनी है। इसमें हम दो चम्मच डालेंगे तेल और दो चम्मच के करीब डालेंगे बटर। बटर ऑप्शनल है, आप चाहें तो सिर्फ तेल में बना लें, लेकिन टेस्ट अच्छा आता है। अब इसमें एक कप प्याज डाल देंगे, तकरीबन एक लार्ज प्याज थी जिसको मैंने रफली ही चॉप किया है, ये हम इसमें डाल देंगे और प्याज को हल्का सॉफ्ट होने तक फ्राई करेंगे। दो से तीन इसमें हरी मिर्च भी डाल देंगे और एक टीस्पून के करीब अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल देंगे। फ्राई कर लेते हैं इसको दो से तीन मिनट के लिए। जब प्याज हल्की सी सॉफ्ट होने लगेगी, हमें यहाँ से प्याज को निकाल लेना है और इसको हम थोड़ा सा ठंडा करेंगे। उसके बाद हमें इसका पेस्ट बनाना है। तो अभी हम ये सारी ही प्याज बाहर निकाल लेते हैं। और अब ये जो तेल है इसके अंदर एक टीस्पून सफ़ेद ज़ीरा, एक इंच का दालचीनी का टुकड़ा, दो तीन लौंग और दो तीन छोटी इलायची डाल देंगे। इनको हल्का सा क्रैकल होने देंगे। जब ये क्रैकल हो जाएगा, इसके अंदर हमें कुछ पाउडर मसाले शामिल करने हैं, जिसमें कि हम डेढ़ टीस्पून के करीब धनिया का पाउडर, एक टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर, आधा टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च, आधा टीस्पून garam masala, एक टीस्पून भुने हुए ज़ीरे का पाउडर, एक टीस्पून नमक और एक चौथाई टीस्पून हल्दी डालेंगे। और इन्हीं मसालों के साथ थोड़ा सा पानी भी डाल देंगे, जिससे कि हमारे मसाले जलेंगे नहीं। और इसको लो और मीडियम फ्लेम पर दो तीन मिनट के लिए भून लेंगे। जब तक मसाले भून रहे हैं, इधर हमारी जो प्याज है जो कि हमने फ्राई करके रखी थी, इसको हम डालेंगे एक मिक्सी के जार में और इसका एक फ़ाइन पेस्ट बना लेंगे। यहाँ पर मसाले हमारे भुन चुके हैं, हमें इसमें डालना है टमाटरों का पेस्ट। तो तीन मीडियम साइज़ के टमाटरों को मैंने मिक्सी में पीस लिया था, वो पेस्ट हम इसमें डाल देंगे।
और तीन चार मिनट के लिए टमाटरों के पेस्ट के साथ मसाला भून लेंगे। अब हमने जो प्याज का पेस्ट बनाया था वो पेस्ट भी हमें इसमें डाल देना है और इसके साथ भी हमें मसालों को अच्छी तरह से भून लेना है। जब तक भून लेंगे जब तक इसमें से तेल अलग नहीं होने लगता है। तो यहाँ पर मसालों में से तेल अलग होने लगा है और मसाले अच्छी तरह से भुन चुके हैं हमारे। अब डाल देंगे इसके अंदर मटर। तो एक कप ताज़ी फ्रेश मटर डाली है मैंने, मिला देंगे इसको। अब क्योंकि सीज़न की जो आजकल मटर है वो थोड़ी सख्त है तो पहले हम मटर को थोड़ा सा गला लेते हैं। एक कप के करीब इसमें पानी डाल देंगे या फिर जैसी कंसिस्टेंसी आप रखना चाहते हैं उस हिसाब से पानी डाल लीजिएगा। और इसको ढककर तकरीबन सात से आठ मिनट के लिए धीमी आंच पर पका लेंगे। तो यहाँ पर लो फ्लेम पर तकरीबन आठ मिनट के लिए मैंने मटर को पकाया है और मटर हमारी ऑलमोस्ट गल चुकी है। एक इसको मिक्स देंगे। अब हम डालेंगे इसके अंदर फ्रेश क्रीम। तो दो से तीन टेबल स्पून इसमें फ्रेश क्रीम डाल देंगे। बहुत अच्छा टेस्ट आएगा फ्रेश क्रीम डालने के बाद। एक रिच सी इसकी ग्रेवी हो जाएगी और इसको भी मिला देंगे। और अब हमने जो शिमला मिर्च फ्राई की थी वो शिमला मिर्च भी हमें इसके अंदर डाल देनी है। शिमला मिर्च ऑप्शनल है लेकिन अच्छा टेस्ट देती है ये। इसको ही मिला देंगे। और अब हमने जो पनीर फ्राई करके रखा हुआ था उसमें से जो पानी था ना उसको ड्रेन कर देंगे, छान देंगे और पानी को फेंक देंगे और पनीर के पीसेस इसमें डाल देंगे। अच्छी तरह से इसको मिक्स करेंगे। और अब हम डालेंगे इसके अंदर एक टीस्पून के करीब कसूरी मेथी, इसको भी मिला देंगे अच्छी तरह से। और अब हम इसको लो फ्लेम पर तीन चार मिनट के लिए और पकाएंगे। अब हमें इसको ज़्यादा नहीं पकाना है, बस तीन से चार मिनट धीमी आंच पर पकाएंगे। और यहाँ पर तीन से चार मिनट हमने इसको पका लिया है और हमारे यहाँ पर मटर पनीर बनकर तैयार है। एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल ये मटर पनीर बनकर तैयार होता है। इसका टेस्ट हूबहू वैसे ही है जैसे कभी आपने इसको रेस्टोरेंट्स वगैरह में खाया होगा। बहुत टेस्टी बनकर रेडी होता है। जिस तरह से इसकी ये जो ग्रेवी है देखने में बहुत टेम्पटिंग लग रही है ना, खाने में ये उतनी ही मज़े की है। थोड़े से हरे धनिया के पत्ते भी इसमें डाल देंगे, मिक्स देंगे इसको। और निहायत आला किस्म का बहुत टेस्टी हमारा मटर पनीर बनकर तैयार है। तो चलिए अब इसको हम सर्व कर लेते हैं। आप मेरी वीडियो कौन से मुल्क और कौन से शहर से देख रहे हैं मुझको कमेंट बॉक्स में बताना मत भूलिएगा, मुझे अच्छा लगता है आपके बारे में जानकर। और यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत मज़े की हमारी मटर पनीर रेडी है। फ्रेश मटर के साथ इसका टेस्ट दुगना हो जाता है, लेकिन अगर सीज़न की फ्रेश मटर नहीं है तो फिर आप इसको फ्रोज़न मटर से ही बना सकते हैं। आप इसको रोटी, नान, कुलचे, पराठे के साथ सर्व करिए, बहुत अच्छी लगता है। उम्मीद करती हूँ रेसिपी आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।